अग गुड़गाउं ओर्सी से यग्ड की अती सम्मानिय वरिष्ट अंतराश्टिक ख्याती प्राप्त आशा दीदी हम सब के बीच पधा रहे हैं सब करतल ध्वनी से आशा दीदी का स्वागत करेंगे ओ शांति और बताओं आप कौन हो पुझ्य हो बाबा ने यह जो कहा है मूर्थियां होती है ना तो मूर्थियों के संपर्क में आकर के भी लोग कितने खुश होते हैं ना दर्शन हो गाए हम सब मूर्थियां है क्या मैं ऐसी बनी हूँ जो मेरे संपर्क में कोई आए और खुश हो जाए मेरे संपर्क में कोई आए और प्राप्ति का अनुभाव करे ऐसी बनी हूँ काम तो यह ना आज हम बाबा के सामने जाते हैं दादियों के सामने जाते हैं मैं दादी के सामने के दादी ने कुछ कहा नहीं तब मीठी मुस्कान दी उतनी मेरे बहुत है कहते है ना आप लोग बाबा की दृष्टी मुझ पर पड़ी उतनी बहुत है यह सुक कहां मिलेगा परिवार वापस ले जाने के लिए भी अकेला अकेला नहीं कहते हैं एक अठे ले चलोगा कैसे चलना है बारात तयार है बाबा की जो बाराती तयार है वो हाथ खड़े करो इस सब बाराती तयार है सजनी कोई नहीं है विद्या बियन देखो कोई सजनी नहीं है बाराती अंताली बजाते जाओगे क्या कैसे जाना है बाबा के साथ जाना है या पीछे पीछे जाना है साथ जाना है तो हाथ क्यों खड़े के बारात में क्यों खड़े किये नहीं हम बाबा की सजनी सजनी मना साथ साथ तो जब तक बाबा साथ है बाबा का हाथ हमारे उपर है साथ हमारे छोड़ना नहीं बाबा का हाथ नहीं छोड़ना आज की मुरली में आप लोग पढ़ेंगे बाबा ने एक शब्द यूज़ किया है कि बच्चे रियल समझ से वन्चित हो जाते हैं मैं इतना ही कहूँगे रियल समझ से वन्चित हो जाते हैं रियल समझ किसको कहते हैं वो आप सोचना रियल समझ क्या है सुच लेगा ठीक है